प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम सड़क दुर्घटना से बचने के उपाय जानेंगे, अर्थात ऐसे उपाय जानेंगे जिससे एक्सीडेंट से हम बच सके। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। देखिए, आगे बढ़ने से पहले बच्चों, हमने पिछले वीडियो में जाना था कि सड़क दुर्घटना के कारण जाने थे कि किन किन कारणों से एक्सीडेंट होते हैं। उन कारणों में ही हम चाहिए जोड़ देंगे, केवल उसमें चाहिए जोड़कर हमारे उपाय ये बन जाएँगे। देखिए कौन कौन से कारण थे। सबसे पहला कारण हमने जाना था कि तीव्र गति से वाहन चलाने के कारण, इन कारणों से क्या होता है, एक्सीडेंट होता है। नशे में वाहन चलाने के कारण और हेलमेट ना पहनकर गाड़ी चलाने के कारण और रोड क्रॉस करते समय दाई ओर और बाई ओर ना देखने के कारण। और पांचवा पॉइंट हमने जाना था कि गाड़ी चलाते समय मोबाइल पर बात करने के कारण और वाहनों को चलाते समय लापरवाही करने के कारण। बच्चों, ये हमने पिछले वीडियो हमने ये कर चुके हैं, यदि आपने नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। और इसमें केवल अब फर्क इतना सा है, इसमें हम जब उपाय करेंगे तो अपने को नोट करना है, ध्यान से सुनिएगा आप, हैं। तीव्र गति से वाहन नहीं चलाना चाहिए, हो गया उपाय बचने का। नंबर दो है, नशे में वाहन नहीं चलाना चाहिए। नंबर तीन कर देना आप इसको, हेलमेट, अब ये ना हटा देना, हेलमेट पहनकर गाड़ी चलानी चाहिए और रोड क्रॉस करते समय दाई और बाई ओर देखना चाहिए। ध्यान से सुनिएगा आप, तो आप गलत सलत लिख लिया और फिर मेरे को आप बोलिए कमेंट में कि हाँ आपने गलत पढ़ा दिया, तो ध्यान से सुन लीजिएगा पहले, हैं क्या बोल रहा हूँ मैं आपको। ये पॉइंट कारण के हैं, इन कारणों पे से ही मैं उपाय बता रहा हूँ। हम्म, नंबर पांच है, गाड़ी चलाते समय मोबाइल पर बात नहीं करनी चाहिए। हम्म, और नंबर छह बन जाएगा आपका कि वाहन को चलाते समय लापरवाही नहीं करनी चाहिए। क्लियर है? तो आप अभी इन्हें नोट करिए किस प्रकार। देखिए, ये आपको इस प्रकार लिखना है कि तीव्र गति से वाहन को नहीं चलाना चाहिए। दो पहिया वाहन जो है, यानी मोटरसाइकिल जिसे बोलते हैं, और उसको हेलमेट पहनकर चलाना चाहिए। और वाहन चलाते समय मोबाइल पर बात नहीं करना चाहिए और नशे में वाहन नहीं चलाना चाहिए। और नंबर तीन आ जाएगा आपका, पांच है, रोड क्रॉस करते समय दाई बाई ओर देखना चाहिए। सड़क के जो भी संबंधित, अच्छा एक पॉइंट उधर मैंने छूट गया, यहाँ पर लिखा नहीं है कि वाहनों को चलाते समय लापरवाही नहीं करनी चाहिए। और इसको छह नंबर ये भी लिख सकते हैं आप, इस सड़क के से संबंधित संकेतों का ज्ञान होना चाहिए तथा उसका पालन भी करना चाहिए। देखिए बच्चों, यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है। तथा एवं और और आएगा जब आपका पूर्ण विराम नहीं रहता है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। हैं, तथा एवं और और जब रहेगा तब पूर्ण विराम का ये जो पूर्ण विराम था इसका यूज नहीं करते हैं। तो देखिए, सड़क से संबंधित संकेतों का ज्ञान होना चाहिए तथा उनका पालन करना चाहिए। तो बड़ा ही सिंपल प्रश्न था बच्चों, आप इसे आप नोट कर लीजिएगा क्योंकि ये वीडियो उनको समझ में आ चुका होगा। यदि आपने पिछला वीडियो देखा है तो आपको हंड्रेड परसेंट ये वीडियो समझ में आ चुका होगा। इसलिए आप पहले मेरे वीडियो को सीरियल बाय सीरियल देखा कीजिएगा। सारे वीडियो एक से एक रिलेटिव रहते हैं और मेरा प्रयास रहता है कि मैं आपको परीक्षा में अच्छे से अच्छे अंक दिलवा सकूं। देखिए, तो आप इसे नोट कर लीजिए आप।